नमस्ते, Ek Mulaqat कार्यक्रम में सबके स्वागत बाटी। आज के कार्यक्रम में हमनी बात करब जा मोरिस में दूध के पैदावार और पशुपालन पर। और ई विषय पर बात करे खातिर हमर संगे बाती गायत्री बिसेसर जी, जे फागे के अधिकारी हवन। त चला कार्यक्रम के शुरुआत करीला स। नमस्ते गायत्री जी।
नमस्ते यजना जी।
त सबसे पहले हमनी के ई विषय के बारे में बताओ कि मॉरिशस में पशुपालन कहाँ होवेला और एकर महत्व का है।
हमनी के देश में दिन ब दिन पशु के संख्या और दूध के उत्पादन कमती होवता। अगर देखबा त 2018 में दूध के प्रोडक्शन 2.9 मिलियन लीटर रहल और 2019 में घट के 2.5 मिलियन पर पहुंचलक। 2019 में पशु के संख्या 2000 कैटल रहल और ई में सिर्फ 920 वाश। हमनी के देश में दूध के प्रोडक्शन अब तीन प्रतिशत से कम पर बाटे, इसीलिए कंसोमाटर के परेला जिले en और जिले en brique जो इम्पोर्टे है उसे इस्तेमाल करेंगे।
हम्म।
इसे और बढ़ाने के लिए मिनिस्टर कई योजना अनलक है हमनी के गौ पालक के लिए, जैसे कि डीबीएम के माध्यम से यहाँ पर दो लोन स्कीम्स बातें। पहला स्कीम है न्यू एग्रीकल्चरल लोन स्कीम पशुपालक और पोल्ट्री ब्रीडर्स के लिए। एगो दूसर स्कीम बा एग्रो इंडस्ट्री लोन स्कीम जो प्रोसेसिंग इक्विपमेंट के खरीदारी के लिए बातें। वो लोन स्कीम पशुपालक को कम लाइतेरे पर मिलेला। गौ पालक के लिए और भी कई सुविधा मिलेला, जैसे कि फीड सब्सिडी स्कीम बातें। यहाँ पर जब पशुपालक कॉन्सेंट्रे किन लेलन स गाय के खान पान खातिर, तब उन्हें quatre रुपी किलो एगो मैक्सिमम trois mille किलो कॉन्सेंट्रे पर सब्सिड मिलेला।
हम्म। त कॉन्सेंट्रे बोलला त कॉन्सेंट्रे वा कौन चीज ह?
वो एगो फीड है जहाँ गाँव पालक लीजिन में खरीदेलन स, जैसे कि लाइव स्टॉक फीड लिमिटेड है और मेदर्स फीड लिमिटेड है और वो कॉन्सेंट्रे एगो कंप्लीट फीड है गाय खातिर।
गाय खातिर। त उ डिस्पोनिब बाटे?
हाँ,
आसानी से मिल जाला वो?
आसानी से मिलेला फैक्ट्री शॉप में या डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर्स भी बातें।
त गायत्री जी बात करला जोन मिनिस्टर बाटे, मंत्रालय बाटे, उ कौन मदद प- अ, कर, प्रदान करता। त हमनी के बतावा कि आप त फागे में काम करेला त फागे देने से कौन मदद प्रदान करल जाला उ जोन पशुपालक अ, ह और जे गाय पोसेला ओकरा?
हाँ। हाँ, फागे में एगो स्टेशन बाटे क्यूरपिप लाइवस्टॉक रिसर्च स्टेशन, वहाँ पर गाय को लेके और फुराज के लेके तरह तरह के रिसर्च होला। वहाँ पर एगो मिल्क प्रोसेसिंग लेबोरेटरी भी है जहाँ पर दूध से बनी प्रोडक्ट पर कई तरह के रिसर्च होला। अब फागे के लाइवस्टॉक एक्सटेंशन डिपार्टमेंट बाटे जिनका हेडक्वार्टर्स सैं पियर में बाटे। ई डिपार्टमेंट पशुपालक को सपोर्ट टेक्निक देवेला, जैसे कि एक्सटेंशन ऑफिसर्स ला फर्म पर जाके विजिटे करेलन स पशुपालक के कौन से टेक्निक देवेलन स।
कि कैसे चाहेला वो पशु के प- सच- अच्छे तरीके से पालन करे के वो सब।
हाँ। और कोई भी टेक्नोलॉजी बातें तो वहाँ पर जाके वो लोग डेमोन्स्ट्रेशन भी करेलन स, ग्रुप मीटिंग्स करेलन स, कंडक्टर टूर्स भी होला। और फागे के साथ में ट्रेनिंग भी मिलेला पशुपालन पर। और गाय खातिर तीन गो ट्रेनिंग है, एगो operation of a dairy farm, दूसरा है फॉडर प्रोडक्शन और तीसरा है फार्म मैनेजमेंट।
त आप बोलन कि जोन गाय के संख्या बाटे वो घट गल बाटे, त गाय त अलग अलग ब्रीड के बाटे, त मोरिस में गाय के कौन ब्रीड बाटे, जोन रेस ह वो कौन कौन बाटे हो?
हमनी के देश में तीन ज़्यादातर रास है, एगो है क्रियल ब्रीड, दूसर है फ्रीजन ब्रीड और फिर जर्सी ब्रीड है। और इन तीनों रास के लेके एगो रास मेलांजे भी बातें। अब वो रास क्रेओल के रंग सफ़ेद होएला और वो एगो रास लोकल है जो कई साल बाद हमनी के कंडीशन लोकल में अच्छा से अदाप्ते है।
अडाप्टे हो गल हवन हाँ
हाँ, और ओकर दूध के प्रोडक्शन भी अच्छा रहेला। एगो लैक्टेशन साइकिल में जो 300 दिन का है वो ज़्यादातर 2500 लीटर तक होएला।
हम्म। एक बारिश में?
नो, नहीं, जिस माह में।
जिस्मा में, हाँ, हाँ।
के लैक्टेशन में।
तीन सौ दिन, हाँ
हाँ। अब एगो फ्रीजन के रास है वो सफ़ेद बा और आ, काला पैचेस भी रहेला उस पर।
हम्म हम्म
वो एगो मिल्च टाइप है जो इम्पोर्टे कर ले हवन सा।
ओकर दूध के उत्पादन अच्छा रहेला। एगो लैक्टेशन में तीन हजार लीटर से ऊपर भी हो सकेला। और तीसरा है जैसे जो कुछ साल पहले हमनी के देश में इंट्रोड्यूस कर ले हवन सा, ओकर रंग मारो रहेला और ओकर दूध के उत्पादन भी अच्छा रहेला। क्रियोल ब्रीड के तरह दे मिल सौ के ऊपर भी हो सकेला।
कौन सबसे जस्ती बातें मोरिस में ये सब ब्रीड में?
फ्रीजन टाइप और क्रॉस ब्रीड्स अब होएला।
अब अ, गाय पशुपालन करे के एगो तरीका बाटे त जोन गाय के जोन लेक्यूरी बाटे ओकरा कैसे बनाए के चाही?
गाय के पोषण खातिर एगो अच्छा लेकेरी आवश्यक है। ई सब गाय के प्रोटेजे करेला वर्षा से, जीवों से, सिक्लोन से और ठंड से भी। गाय के चाहेला ओकर लेस्पास भी देवे के ताकि वो अपन l'environnement में कंफर्टेबल रही और ओकर प्रोडक्शन भी अच्छा से रही।
हम्म
और गाय के लिए कम से कम quatre mètres carrés चाहेला देवे के
जेमे उ सकी ओकर मूवमेंट उ सब करे।
हाँ, अब लेकेरी में बहुत से ओवरचर भी चाहेला रहे के ताकि अच्छा से वेंटिलेशन होए, ला lumière naturelle भी होए, क्योंकि वेंटिलेशन और ला lumière naturelle गाय पर के ला santé पर असर करेला।
असर करेला वहाँ।
सभी उवेचर पर फ्लाई प्रूफ नेटिंग्स चाहेला रहे के ताकि वो गाय के मक्खी से प्रोटेजे करी, काहे के मक्खी बहुत से बीमारी के फैलावेला।
बीमारी लेके आवेला हाँ।
एगो दूसर आस्पेक्ट बा गौ पालन में जिसे हमनी बायोसिक्योरिटी मेजर्स कहिला जा या फिर प्रोफिलैक्सी वो प्रिकॉशंस ह जो गौ पालक को चाहेला लेवे के ताकि बीमारी उनका लेकेरी में नहीं पहुँचे।
हम्म नहीं आई हाँ।
इसीलिए लेकेरी के चाहेला अच्छा से बनाए के ताकि इसे धोए के और डिसइंफेक्टे में करे के हाँ, कोई गौ पालक को कठिनाई नहीं होए।
जैसे साफ रखे के। और अ, हमनी के बतावा कि अ, गाय के खान पान के लेके कौन अ, जैसे कदम उठाए के चाही?
दूध के उत्पादन गाय के खान पान पर निर्भर है, इसीलिए बहुत से पैरामीटर पैरामीटर देखेलन सा, जैसे कि पशु के कैटेगरी के हिसाब से चाहेला खान पान देवे के।
हम्म
दूसर है खान पान के कॉम्पोजिशन का है और खान पान के क्वालिटी कैसे बा।
एगो अच्छा दूध के उत्पादन के लिए चाहेला एगो बाछी के ओकर जन्म से ही खान पान पर ध्यान देवे के। जब एगो बाछी के निसांस होवेला तब गाय के पहला दूध जो कोलेस्ट्रम बोलेलन सा चाहेला ओके देवे के, काहे कोलेस्ट्रम में औंसिको बाते जो बाच बच्चा या बाछी के रेजिस्टेंस मिली और मालाजी से प्रोटेजे करी।
हम्म।
फिर चाहेला शुरू में छः लीटर दूध बाच बच्चा के देवे के और तीन महीने तक लगातार दूध दे चाहेला।
दिन में यानी एक दिन में छः ली, छः लीटर।
एक दिन में छः लीटर दूध। तब जाके तीन महीने में वो बा, बाछी या बच्चा के ओकर पुआ यानी कि वीनिंग वेट अच्छा रही।
अच्छा रही, हाँ।
और ओकर ला santé भी अच्छा रही। तीन महीने के बाद ओके कॉन्सेंट्रे इंट्रोड्यूस करे के चाहेला। जब दो साल हो जाए तो ओके जेनिस बोलेलन सा।
हम्म।
अब जेनिस के इंसेमिनेशन आर्टिफिशियल चाहेला करे के वो सर्विस वेटरिनर करेला। अब अगर गाभिन रही तब नौ महीने बाद एगो बच्चा या बाची होई, मीसबा होई और वो जेनिस से गाय बन जाए और दूध देना शुरू करी। एगो गाय के चाहेला अच्छा क्वालिटी फुआज भी देवे के, जैसे कि एब एलिफेंट बा, एब ग्वाटेमाला बा। हमनी के पशुपालक फुराज मेलांजे करके देवेलन स जैसे कि लापायकान है, माई के फे है, एब d'argent बा, लेकिन अच्छा क्वालिटी के चाहेला रहे के।
हम्म हम्म
एगो गाय cinquante किलो से ज़्यादा फुराज भी खाए सकेला हाँ।
आओ हाँ, हम्म।
अब गाय के क्रॉसेंस, ओकर प्रोडक्शन और जब गाभिन रही तो चाहेला कॉन्सेंट्रे भी देवे के। उ कॉन्सेंट्रे ओकर besoin के लिए बा, फैट के, एनर्जी के लिए।
जैसे ओकर शरीर वे खातिर, हाँ
हाँ, प्रोटीन बातें, मिनरल बा विटामिन्स भी बातें। और दूसर है गाय के चाहेला पानी
हम्म पानी पियाए के हाँ
पियाए के साफ पानी। और क्योंकि गाय जो दूध देवेला वो सकी cinquante लीटर पानी से ज़्यादा भी पिए एक दिन में।
एक दिन में। हम्म।
और इसीलिए पानी चाहेला एक्सेसिव हमेशा रहे के लेकेरी में। पानी पशु के ला santé के लिए बा अच्छा बात है और दूध के प्रोडक्शन के लिए भी बहुत आवश्यक बात है।
और जोन छोटा यानी बच्चा बा गाय के त ओकराओ चाहेला पानी दे के?
हाँ, quinze jours पर पानी चाहेला इंट्रोड्यूस करे के और थोड़ा थोड़ा फुराज को भी इंट्रोड्यूस चाहेला करे के।
अब गाय के बात कर ली सर, जोन दूध के पैदावार बाटे त गाय के कैसे चाहेला जोन दूध बाटे वो धुए के?
पशुपालक दिन में दो बार दूध धोलन स। दूध एगो ऐसा प्रोड्यूट है जो बहुत ही फ्राजिल है, इसीलिए मिल्किंग प्रोसीजर्स जो है चाहेला ध्यान में रख के धोए के, ताकि वो दूध के क्वालिटी नहीं अफेक्टे करी।
हम्म वो अच्छा वे रही हाँ
हाँ, दूध के धोए से पहले और दूध धोए के बाद बहुत से प्रिकॉशन गौपालक को चाहेला लेवे के, जैसे कि दूध धोए से पहले चाहेला लेके के साफ और डिसइंफेक्ट करे के।
साफ करे के हम्म
कोनो भी इस्तेंसिल इस्तेमाल करे से पहले चाहेला डिसइंफेक्ट करे के, धोए के डिसइंफेक्ट करे के, जैसे कि सेव के या मिल्किंग मशीन्स के।
हम्म।
गाय के तेचिन जब धोए के बखत चाहेला साफ करे के और डिसइंफेक्ट भी अच्छा से करे के।
के चाहे हाँ।
दूध धोए पर फिर से गाय के तेचिन के चाहेला डिसइंफेक्ट करे के ताकि हाँ, ताकि तेचिन के इन्फेक्शन नहीं होए और ओके मा, मामित नहीं होए।
ओकर बाद वो
दूध धोए पर उसे दूध को ऐसा जगह पर रखे चाहेला जहाँ धूप नहीं बा, क्योंकि तो अगर टेम्परेचर में फ्लक्चुएशन रही तो दूध में जो बैक्टीरिया है वो मल्टीप्लाई होके हाँ, और दूध को गाते करे
मल्टीप्लाई होए, हाँ। कर दी, हाँ।
इसीलिए रिकमेंडे है दूध को एगो कूलिंग टैंक में रखे के। वो कूलिंग टैंक दूध के चार डिग्री पर रखेला और उगो उमे एगो सिस्टम बा जो दूध के तूने करेला, जो फैट है दूध में उसे होमोजिन होमोजेन रखेला और ई कंडीशन में दूध के सकबा दो दिन तक रखे। अब दूध के क्वालिटी देखबा त वो बहुत ही आवश्यक है, काहे कि उससे कंसुमाटर के हानि नहीं पहुँचे।
नहीं पहुंची हाँ।
मिनिस्ट्री के एगो लेबोरेटरी बा, फूड टेक्नोलॉजी लेबोरेटरी, जहाँ पर दूध के एनालिस होवेला। वहाँ पर दो तरह के एनालिस होवेला, एक केमिकल एनालिसिस जहाँ पर फैट, प्रोटीन, लैक्टोज, एसिडिटी सब के एनालिस होवेला और दूसरा माइक्रोबायोलॉजिकल एनालिसिस जहाँ पर टोटल बैक्टीरियल काउंट हाँ और कोलीफॉर्म काउंट भी करेलन सब।
हम्म। जोन बैक्टीरिया उ सब बा, हाँ।
अब इसे पता चलेला कि दूध जो है नोम में बातें के नहीं और कंसोमेशन के लिए, कंसोमाटर के लिए ठीक बाके नहीं,
हम्म। जे सुरक्षा वो सब के तेस्ते करेलन हौजा परी।
हाँ।
अब हमनी के बताए हमनी के बतावा कि ई गाय के मोगिस में कौन कौन बीमारी उ सब अफेक्ट करेला, जैसे कि आगे बोला कि जोन मुश बाटे ओकर से बैक्टीरिया फैले सकेला, त कौन बीमारी बाटे जेकर से सबसे जस्ती जोन गाय बाटे देश में वो प्रभावित होवेलन?
हाँ, जैसे सभी बोलते हैं prevention is better than cure, तो गौ पालक को भी प्रिकॉशन चाहिए लेवे के ताकि पशु बीमार नहीं पड़ी हाँ।
क्यों? नहीं पड़ी, हाँ
गाय में कई बीमारी हो होता है, जैसे कि मामित है, हमने बोली सब तेचिन में इन्फेक्शन, इसीलिए तेचिन को अच्छा से डिसइंफेक्ट चाहेला करे के। दूसर है हाइपोकैल्सीमिया, जहाँ पर गाय मेजबा के उपरांत बैठ जाला बैठ जाला।
हम्म हम्म
ई होला मिने मिनरल के कमी से इसीलिए हाँ, कैल्शियम फॉस्फोर के कमी से।
या कैल्शियम उ सब के कमी।
इसीलिए जब गाय गाभिन होवेला तो ओके चाहेला मिनरल मिक्सचर देवे के। ज्यारे भी होएला बाछी या बच्चा में। प्नोमोनी जैसे बीमारी जो पशु के सिस्टम रेस्पिरेटरी अफेक्ट करेला।
आज ये खतरनाक वो बाटे पशु खातिर, जो न्यूमोनी बाटे।
हाँ। हाँ पिंक आई है जो पशु के आँख अफेक्ट करेला और अगर अगर सही समय पर ट्रीटमेंट नहीं हो तो गाय के वो अंधा भी हो सकेला। ब्लोट होएला पशु में जब बहुत लेपतान खाएलन स तब ओकर लेस्तोमा गोंफले हो जाए हाँ, और सांस लेवे में कठिनाई होएला।
गोफले हो जाला, हाँ
अब हमनी देश के देश में आ, आ, कुछ डिजीज़ आउटब्रेक भी होल जैसे कि लाने देमिल में लंपी स्किन डिजीज़ आल वो मालाजी बस बोलेलन स वो मालाजी मच्छर से
पैदा होल बाटे हम्म हम्म
फैला फैले रहल और पशु में भारी मोर्टेलिटी भी हो।
हम्म।
इसीलिए डिवीजन वेटेरिनर जो पशु के ला santé अच्छा बा उनको वैक्सीन दियल गल और आज ये बीमारी नहीं बाते।
नहीं बाटे हम्म
हाँ और 2016 में एगो दूसर मालाजी आ रहा, वो है फुट एंड माउथ डिजीज या ला fièvre aphteuse।
हम्म।
ये मालाजी बहुत ही कॉन्टाजियस रहल और वो ले में प्रोपाजे होवेला। इससे पशु को ला fièvre होला, मुंह में क्लोश होवेला, साबो में लेजियन होवेला और उसे सकी मर भी जाए। सभी पशु को वैक्सीन दिया गल और आज ये बीमारी हमनी के देश में नहीं बातें। कोनो भी बीमारी होए तब पशुपालक के लिए हानिकारी है, काहे के दूध के उत्पादन पर असर करेला हाँ, इसीलिए पशुपालक के चाहेला अपन पशु के सही तरीके से देखभाल करे के और कोनो भी बीमारी होए त सर्विस वेटेरिनर को इमीडिएटली कांटेक्ट करे के चाहेला।
हाँ, असर करेला वो। आर देश में जोन सर्विस वेटेरिनरी बाटे उ आसानी से उपलब्ध बा?
हाँ, चाहेला टेलीफोने करे के रेजवी या कोनो भी वेटरिनरी रीजनल सेंटर्स में।
त उ डिप्लासे करेलन सा जोन वेटेरिनरी बाटे हौजा परी जाए के जोन गाय के ट्रीटमेंट या फिर ओकरा यदि एगो वैक्सीन देवे के बा त उ डिप्लासे करेलन या गाय के ट्रांसपोर्टे करके?
नहीं वेटरिनरी ट्रांस जाला हो जे पर।
जाला हो जा परी।
हाँ
अब ढेर कोई जोन बा जो पशुपालन करेलन स, गाय के पोसेलन स, त ओकर जोन जोन गोबर बाटे ओकर से ढेर कोई फ्यूमिये बनावत हवन। त जो फ्यूमिये बाटे ओकर कैसे चाहेला जैसे डिस्पोजे करे के?
हाँ, पशुपालन में दो तरह के दिशे रहेला, एगो लिक्विड वेस्ट और एगो सॉलिड वेस्ट। दिशे लिक्विड में लिरिन बाटे और जब लेकेरी के धोइब त देलो लावाज भी हाँ, आवेला।
हम्म जोन पानी बाटे, हाँ
उसे डिस्पोजे करे के लेकेरी में चाहेला एगो अच्छा ड्रेनेज सिस्टम होए के जो वो लिक्विड को लेकर एगो सेप्टिक टैंक में छोड़ी।
ड्रेनेज सिस्टम।
अब जब वो सेप्टिक टैंक भर जाए तब एगो वेस्ट वाटर सर्विस के द्वारा उसे देविदे करे के चाहे, काहे के पशुपालक के नहीं चाहेला लिक्विड वेस्ट सॉइल में डिस्पोज कॉन्टामिने करे।
हाँ, जैसे लाते में जा, जा।
हाँ, देशे सॉलिड डिस्पोजे करे के दो तरीका है, एगो कंपोस्टाज और एगो बायोगैस प्रोड्यूस करे के। कंपोस्ट एगो नेचुरल प्रोसेस है जहाँ पर फ्यूमिए के बैक्टीरिया फ्यूमिए के डिकम्पोजे करके कंपोस्ट बनावेला। कंपोस्ट फ्यूमिए के वॉल्यूम डिमिन्यूए करेला और जो भी लोदे है वो सब भी नहीं होए।
हम्म।
और इससे अपन प्लांटेशन में इस्तेमाल करेलन सब। और कंपोस्ट बनाए के सिक्स से विथ सेमन लगेला। वो गौपालक के एगो साइड बिजनेस भी हो सकेला और ज़्यादा आमदनी भी सकी मिली उनको। फ्यूमिए से बायोगैस भी बनेला। बायोगैस प्रोड्यूस करे के एगो बायोगैस यूनिट चाहेला जिनमें एगो डाइजेस्टर है और एगो गैस होल्डर।
हम्म।
फ्यूमिए को पानी से मिला के डाइजेस्टर में चाहेला डाले के और फ्यूमिए में जो बैक्टीरिया है फिर से एगो नेचुरल प्रोसेस होएला जहाँ वो बैक्टीरिया फ्यूमिए के डिकम्पोजे करेला और नेचुरल गैस प्रोड्यूस होएला, जैसे कि ज़्यादातर मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड।
हम्म।
अब वो गैस को लेकर एगो डिस्ट्रीब्यूशन लाइन के माध्यम से अपन गैस कुकर तक पॉसिबिलिटी बातें हाँ, और उसे इस्तेमाल करे के।
पॉसिबिलिटी बाटे ओकरा हौजा पहुँचाए के। त जोन डाइजेस्टर बाटे वो कहाँ पर कहाँ पर ही उपलब्ध बाटे?
हमनी के यहाँ डिज़ाइन बातें एगो कंपोस्ट कंपोस्ट यूनिट, एगो बायोगैस यूनिट बनाए के तब चाहेला एगो मासों के देख के उ बायोगैस प्लांट बनाए के।
त उ घरे सकब बनावे जे एगो व्यक्ति पशुपालन करता त उ सकी हौजे पर ही उ बनावे।
हाँ।
और आसान बा ओकर तरीका बनाए के जो जेमे उ मासोवा के एक्सप्लिके करबा कि कैसे बनाए के चाही त आसानी से बन जाए।
हाँ, आसानी से बन जाला।
अब हमनी के बताए कि जोन दूध बाटे, मान ले एगो व्यक्ति बाटे और उ दूध धो लेवे ह धो लेवे बाटे त ओकर बाद दूध के ट्रांसफॉर्मेशन कैसे होवेला?
हाँ। दूध के ट्रांसफॉर्मेशन आवश्यक बातें दूध के शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए, क्योंकि हमने देखनी सा कि कूलिंग टैंक में रखबा तो दूध दो दिन से ज़्यादा नहीं सकबा रखे।
नहीं रखी हम्म।
और उससे प्रोड्यूट वैल्यू आजुते भी होएला और इसे ट्रांसफॉर्मे करने पर प्रोड्यूट के बेचबा तो ज़्यादा आमदनी भी मिलेला। हमनी के कई पशुपालक दूध को और दूध से बने प्रोड्यूट भी बेचेलन सा जैसे कि पनीर जो आजकल कंसुमाते खोजेलन सा दही ह, फेनुस बातें और जिले आरोमाटिजे भी बातें।
बेचेलन सा, हाँ। हम्म हम्म
कुछ एंटरप्रेन्योर भी बातें जो पशुपालक से जाकर दूध खरीद देलन सा और उससे फौजी बना के बेचेलन सा।
बेचेलन सा, हाँ।
हाँ, इससे पशुपालक को मिल्क मार्केटिंग में आसानी हो जाला। दूध से कई और फौजी बनाए की पॉसिबिलिटी बातें। हम हमनी के मिल्क प्रोसेसिंग लेबोरेटरी फारे के अलग अलग फौजी पर रिसर्च होला। कुछ फौजी बातें जिले पास्टरिसे mozzarella cheese, feta cheese, soft cheese, kefir, yogurt और कई और भी फौजी बातें और रिसर्च अब तक जारी बा।
हम्म। जारी बाटे त उ उपलब्ध बाटे कि रिसर्चवा जब जब फिनी हो जाए तब उपलब्ध होई?
नहीं, जब रिसर्च होला तब बहुत से फौजी पर ट्रेनिंग दियल गल पशुपालक को, और वो ट्रेनिंग बहुत आवश्यक है अगर पशुपालक वो फौजी को कमर्शियलाइजे करियन स।
त जोन पशुपालक बाटे अ- यदि ओकर ओकरा एगो जानकारी चाही त कहाँ पर ही उ जानकारी उपलब्ध हो सकेला?
हाँ। तो कोनो भी फारे के सेंटर में, एक्सटेंशन सेंटर्स में या क्यूरपिप में सकी अपन नाम देवे और जब भी ट्रेनिंग हो तो वो ओके हम हम
जैसे अ, बोले सूचित करबा।
एविटे हाँ, सूचित करब सर।
त गायत्री जी यही संगे अ, हमर काम कार्यक्रम के अंत चलाल बा त प- उ- तू अपन कीमती समय निकाल के हैजा पर अइला, ई खातिर धन्यवाद। त जाइले आगे कोनो संदेश बाटे जोन दर्शक लोग के देबा?
हाँ, पशुपालन पर जानकारी प्राप्त करने के लिए फागे के एक्सटेंशन हेडक्वार्टर्स जो सैम्पिया में बातें सकबा आए या फिर कोनो सब ऑफिस जो आपके लोकेलिटी के नज़दीक बा यहाँ वहाँ पर जाके एक्सटेंशन ऑफिसर से अ, सकबा मिले लंजी मैक्रेदी वेंद्रजी को एन से quatre तक।
धन्यवाद गायत्री जी। त जैसे कि देखला कि देश में पशुपालन करे के तरीका कौन ची है और ई पर तू लोग जानकारी प्राप्त करलन त हमनी संगे जुड़ल रहिए, भोजपुरी चैनल देखते रहा और हमनी के आज्ञा दिया। नमस्ते।